हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका हमारे चैनल पर। आज हम सब क्लास सेवन पुस्तक का बसंत भाग दो, पाठ तीन, Himalaya की बेटियों का समरी को हम लोग पढ़ेंगे। तो चलिए पढ़ते हैं। तो ये ये जो हमारा पाठ है Himalaya ki betiyan, इसको लेखक नागार्जुन ने लिखा हुआ है। तो इसमें उन्होंने हिमालय और उनसे निकलने वाली नदियों के बारे में बताया है। तो हिमालय से बहने वाली नदियाँ कुछ इस प्रकार हैं, जैसे गंगा है, यमुना है, सतलुज है, ऐसे बहुत सारी नदियाँ हैं। नदियाँ दूर से लेखक को शांत गंभीर दिखाई देती थी। लेखक के मन में इनके प्रति श्रद्धा के भाव थे। जब लेखक ने इन नदियों को हिमालय के कंधे पर चढ़कर देखा तो उन्हें लगा कि ये तो बहुत ही पतली हैं, जो समतल मैदानों में विशाल दिखाई देती थी। लेखक को हिमालय की इन बेटियों की बाल लीलाओं को देखकर आश्चर्य होता है। हिमालय की इन बेटियों का न जाने कौन सा लक्ष्य है जो इस प्रकार से बेचैन होकर बह रही हैं। नदियाँ बर्फ़ की पहाड़ियों में, घाटियों में और चोटियों पर लीलाएँ करती हैं। लेखक को लगता है कि देवदार, चीड़, सरसों, चिनार आदि के जंगलों में पहुंचकर शायद इन नदियों को अपनी बीती बातें याद आ जाती होंगी। तो याद आ जाती होंगी। सिंधु और ब्रह्मपुत्र दो महानदियाँ हिमालय से निकलकर समुद्र में मिल जाती हैं। तो ब्रह्मपुत्र जो है ये हमारे इंडिया की सबसे बड़ी नदी है चौड़ाई में। तो हिमालय को ससुर और समुद्र को उसका दामाद कहने में भी लेखक को कोई झिझक नहीं होती है। तो बहुत इंपॉर्टेंट है यहाँ पे कि हिमालय ने ससुर और जो है दामाद किसको कहा है। तो यहाँ पे ससुर जो है हिमालय को और और समुद्र को दामाद कहा है। और कालिदास के यक्ष ने अपने मेघदूत से कहा था कि बेतवा नदी का प्रेम का विनिमय देते जाना, जिससे पता चलता है कि कालिदास जैसे महान कवि को भी नदियों का सजीव रूप पसंद था। काका कालेलकर ने भी नदियों को लोक माता कहा है। ये भी इम्पोर्टेंट है कि कि नदियों को लोक माता किसने कहा है, क्वेश्चन है यहाँ पे। तो लेखक ले, ले, लेकिन लेखक इन्हें माता से पहले बेटियों के रूप में देखता है। कई कई कवियों ने इन्हें बहानों के रूप में भी देखा है। लेखक तिब्बत में सतलुज के किनारे पैर लट लटका कर बैठने से भी इससे काफ़ी प्रभावित हो गया है। तो हम लोग कठिन शब्दों के यहाँ पे अर्थ को देखेंगे। हमारी समरी यहीं पे समाप्त होती है। तो हम लोग का जो है कठिन शब्द है कुछ इस प्रकार है। संभ्रांत मतलब होता है शब्द, कौतूहल मतलब होता है जिज्ञासा, विस्मय मतलब होता है आश्चर्य, बाल लीला मतलब बचपन के खेल, और प्रतिदान मतलब होता है वापस, और मुदित मतलब होता है खुश, खुमारी मतलब होता है नशा, बलिहारी मतलब होता है कुर्बानी, अनुपम मतलब होता है जिसकी उष्मा ना हो, लीला निकेतन मतलब होता है लीला करने का धर, और प्रेयसी मतलब होता है प्रेमिका, सचेतन मतलब होता है सजीव, अधिक कथाएँ मतलब होता है पहाड़ के ऊपर जो समतल भूमि होती है उसको हम लोग अधिक कथाएँ बोलते हैं, और श्रुता मतलब होता है पुत्री। तो यहाँ पे हम लोग कुछ स्वनिर्मित इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को देखते हैं। तो जो हमने इस चैप्टर को पढ़ के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनाया है आप लोगों के लिए, तो वो सब इस कुछ इस प्रकार हैं। तो पाठ में किन दो नदियों की विशेषता बताई गई है? तो पाठ इसका आंसर है कि पाठ में सिंधु और ब्रह्मपुत्र नदियों की विशेषता बताई गई है। और सेकंड है हमारा निबंध Himalaya ki betiyan के लेखक कौन है? तो निबंध हिमालय की लेखियों के बेटा कौन है की जो लेखक हैं वो नागार्जुन जी हैं। और किसने नदियों को लोकमाता कहा है? तो काका कालेलकर ने नदियों को लोकमाता कहा है। और हिमालय को डैश डैश कहने में कुछ भी झिझक नहीं होती है। तो इसका आंसर है हिमालय को ससुर और समुद्र को दामाद कहने में कोई भी झिझक हमें नहीं होती है। नेक्स्ट है हमारा काका कालेलकर द्वारा नदियों को लोकमाता का नाम क्यों दिया गया है? तो इसका आंसर है कि नदियों के प्रति अपनी श्रद्धा व्यक्त करने के लिए काका कालेलकर को नदियों को लोकमाता कहा कहा है। लेखक क्वेश्चन हमारा है, लेखक ने Himalaya ki betiyan किसे कहा है? तो लेखक ने हिमालय की बेटियां नदियों को कहा है। नेक्स्ट है हमारा, नदियों की बाल लीला कहाँ देखने को मिलती है? तो नदियों की बाल लीला हमें हिमालय की पहाड़ियों, हरी भरी घाटियों तथा गुफाओं में देखने को मिलती हैं। और क्वेश्चन एट है हमारा, लेखक ने नदियों को हिमालय की बेटियां क्यों कहा है? इसका आंसर है क्योंकि उनका जन्म हिमालय की बर्फ से पिघलने से हुआ है, इसलिए लेखक ने नदियों को हिमालय की बेटियां कहा है। नेक्स्ट है, हिमालय पर नदियों का रूप और स्वभाव कैसा होता है? तो हिमालय पर नदियां जो है दुबली पतली दिखाई देती हैं और हिमालय पर इनका स्वभाव जो होता है बहुत चंचलता से होता है, मतलब जो है स्पेस बहुत कम रहता है और फिर स्पेस कम होने की वजह से नदियाँ जो है हमारी बहुत स्पीड से निकलती हैं, तो ये उनको चंचल स्वभाव को दर्शाता है। और टेंथ है हमारा, लेखक ने किसको दामाद कहा है? तो लेखक ने समुद्र को दामाद कहा है। तो अब हम लोग अब प्रश्न अभ्यास के क्वेश्चन को हम लोग हल करते हैं। तो लेख से पहला क्वेश्चन है हमारा, नदियों को माँ मानने की परंपरा हमारे यहाँ काफ़ी पुरानी है, लेकिन लेखक नागार्जुन उन्हें और किन रूपों में देखता है? तो इसका आंसर है, नदियों को माँ मानने की परंपरा भारतीय संस्कृति में अत्यंत पुरानी है। नदियों को लेखक ने बेटियों, प्रेयसी व बहन के रूप में भी देखता है। सेकंड है हमारा, सिंधु और ब्रह्मपुत्र की क्या विशेषताएं बताई गई हैं? तो सिंधु और इसका आंसर है, सिंधु और ब्रह्मपुत्र हिमालय की दो ऐसी नदियां हैं जिन्हें ऐतिहासिकता के आधार पर पुल्लिंग रूप में नद भी कहा जाता है। इन्हीं दो नदियों में सारी नदियों का संगम होता है। ये, ये दो नदियां ऐसी नदियां हैं जो दयालु हिमालय को पिघले हुए दिल से एक एक बूंद से निर्मित हुई हैं। नेक्स्ट है हमारा, काका कालेलकर ने नदियों को लोकमाता क्यों कहा है? तो इसका आंसर है, नदियों के प्रति अपनी श्रद्धा व्यक्त करने के लिए और यहाँ युगों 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 तक एक माँ की तरह हमारा भरण पोषण करती आई हैं, इसलिए नदियों को योग माता कहा है। क्योंकि जो नदियाँ होती है इसी के थ्रू जो किसान जो हैं।
नहरों में पानी लाते हैं, जिससे अपने फल फल की जो खेती होती है और जो खेती वगैरह होती है, फ़सलों की, उसको सिंचाई करते हैं। नेक्स्ट है हमारा, हिमालय की यात्रा में लेखक ने किन किन की प्रशंसा की है? तो इसका आंसर है, हिमालय की यात्रा में लेखक नागार्जुन ने माँ, दादी, मौसी, मामी, बहन आदि संबंधों की प्रशंसा की है, जो अपने स्नेह और प्रेम से अपनों को सुख दुख प्रदान करते हैं। हिमालय समुद्र और नदियों के लेखक ने सराहना की है। So friend, thank you for watching. Next video में हम लोग नेक्स्ट चैप्टर को पढ़ेंगे।